अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूँ जहाँ आरा, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ chole mutton की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसकी सालन बहुत ही मज़ेदार की होती है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की chole mutton की रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइएगा। स्टोव के हाई फ्लेम पर मैंने कुकर रख लिया है। अब मैं यहाँ पर 500 ग्राम मटन डाल देती हूँ, जिसे मैंने पानी से अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। अब मैं यहाँ पर छोटा सा डाल देती हूँ दालचीनी, छः से सात हमें काली मिर्च डालना है, एक छोटी चम्मच सौंफ, और साथ ही मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधी चम्मच के करीब नमक और डेढ़ गिलास के करीब हमें पानी डाल देना है। अब हमें क्या करना है, इस कुकर का लीड लगा लेना है। स्टोव के हाई टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे छः से सात हुइसल आने तक पका लेंगे। तो यहाँ पर देखिए chole को मैंने उबाल कर रखा हुआ है। छः से सात घंटे के लिए मैंने chole को भिगो कर रखा हुआ था। उसके बाद डेढ़ दो ग्लास पानी डालकर थोड़ा सा नमक डालकर मैंने उसे छः से सात व्हीसल लगा लिया है मीडियम फ्लेम पर। तो हमारा chole बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। तो इस तरह से आपको चने पहले उबाल लेना है। तो यहाँ पर छः से सात व्हीसल देने के बाद मैंने स्टोव को ऑफ़ कर लिया है। अब जो है हमारा मटन अच्छी तरह से गल चुका है और उसका स्टॉक यानी सूप जो है बिल्कुल तैयार है। अब हमें क्या करना है, इसे साइड पर रखना है। अब हमें स्टोव के हाई फ्लेम पर एक कढ़ाई रख लेना है। उसके बाद हमें डेढ़ सौ एम एल Refiend oil डाल देना है। जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाए, हमें यहाँ पर एक तेज़पत्ता डालना है, छोटा सा हमें दालचीनी डालना है, एक बदियान का फूल डालना है, छः से सात हमें छोटी इलायची और छः से सात काली मिर्च ऐड कर देना है। कुछ देर के लिए हम इसे तेल पर चड़कने के लिए छोड़ देंगे ताकि इन सभी का एरोमा वो अच्छी तरह से तेल पर आ जाए। उसके बाद हमें यहाँ पर एक बड़ी प्याज का पेस्ट करके डाल देना है। प्याज को हम खड़े मसालों के साथ पका लेंगे, भून लेंगे इसका कच्चापन जाने तक। उसके बाद हमें यहाँ पर एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर लेना है। इसे भी हम दो मिनट के लिए पका लेंगे ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन भी चला जाए। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ पाउडर मसाले, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच हमें लेना है लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर अच्छा आएगा, एक चम्मच जीरा पाउडर और आधी चम्मच हमें लेना है धनिया पाउडर। अब मैं क्या करूँगी, स्टोव के लो फ्लेम पर मसाले को अच्छी तरह से भूनूंगी ताकि इसका कच्चापन चला जाए। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम अच्छी तरह से पकाएंगे तब तक जब तक मसाले से तेल ना छोड़ने लगे। उसके बाद हमें यहाँ पर डाल देना है चार चम्मच के करीब दही। दही को मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया है। तो यहाँ पर देखिए मसाले को मैंने अच्छी तरह से पका लिया है। उसके बाद हमें यहाँ पर चार चम्मच दही ऐड कर लेना है। दही अभी पानी छोड़ेगा तो उसी तरह से हमें स्टोव के लो फ्लेम पर मसाले को अच्छी तरह से पकाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मसाले से अब तेल छोड़ने लगा है, दही का पानी भी सूख चुका है और बहुत ही अच्छी खुशबू भी आने लगी है। अब हमें यहाँ पर ऐड कर लेना है मटन। पहले हम मटन को ऐड कर लेंगे और मसाले के साथ मीडियम लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए पका लेंगे।
तो यहाँ पर देखिए मसाले के साथ मैंने मटन को अच्छी तरह से पका लिया है दो मिनट के लिए। उसके बाद हमें यहाँ पर बॉइल्ड चना ऐड कर लेना है और साथ ही एक छोटी चम्मच Garam masala पाउडर, एक छोटी चम्मच कुटी हुई काली मिर्च पाउडर और एक चम्मच कसूरी मेथी। इसी के साथ आधी चम्मच के करीब हमें डाल देना है नमक। नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक डालिएगा। और साथ ही मैं यहाँ पर मटन स्टॉक डाल देती हूँ, यानी मटन सूप जो हमने रखा हुआ था उसे हम यहाँ पर ऐड कर लेंगे, पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अब हमें क्या करना है, स्टोव के मीडियम लो फ्लेम पर आठ से दस मिनट के लिए हम इसे पकाएंगे। तो यहाँ पर मैं हरी मिर्च भी ऐड कर लेती हूँ, बिना चीरा लगाए हमें यहाँ पर हरी मिर्च ऐड कर लेना है चार से पाँच के करीब। अब मैं इसका लीड लगा लेती हूँ। दस मिनट के लिए मीडियम लो फ्लेम पर मैंने अच्छी तरह से पका लिया है। अब जो है हमारा chole mutton बिल्कुल बनकर तैयार है। बहुत ही मज़ेदार का सालन बनकर तैयार होता है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब हमें स्टोव को ऑफ़ कर लेना है और हरा धनिया बारीक काट कर डाल देना है। chole mutton curry को आप चाहें तो रोटी पराठे के साथ भी खा सकते हैं, पूरी के साथ भी खा सकते हैं या फिर नान कुलचे के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार का लगता है खाने में। तो फ्रेंड्स, अगर आज की chole mutton curry की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइए। साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुँचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।